Asslam o alaikum, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope you all are well. आज मैं यहाँ अपनी बेटी के लिए ड्रेस स्टिच कर रही थी। ये विंटर का फर्स्ट ड्रेस होगा। तो यहाँ पे मैं फ़्रॉक स्टिच कर रही थी खदर में, और इसकी नेक लाइन पे मैंने इस टाइप का जो है वो फ्रिल लगा रही हूँ। मैं आपको इसकी ओवरलुक दिखाती हूँ। स्टिच हो चुका है फुल। तो ये कुछ इस तरीके से दिखता है। यहाँ पे चुनट है सिंपल वाली, और ये नेकलाइन पे जो है ब्लैक कपड़ा उल्टा के लगाया और इसके नीचे मैंने फ्रिल लगा दी थी। और साइड पे बटन टेक के टिश बटन लगा दिया। बैक पे बटन टेक नहीं रखी, साइड वाली जो है वो बहुत ही एक डिसेंट लुक देती है। और ब्लैक स्लीव रखे हैं और उसके नीचे जो है वो मैंने इलास्टिक लगा के तो उसको कफ लगा दिया बारीक सा। एंड बैक साइड पे जो है वो मैंने बेल्ट लगा दी है, बिकॉज़ विंटर सीज़न में खुला ही रखना पड़ता है, नीचे स्वेटर वगैरह बनाने होते हैं, तो फिर बेल्ट से जितना आपने टाइट करना है उतना कर लेते हैं। तो बस ये सिंपल सा फ़्रॉक है। तो यहाँ जी डिनर की तैयारी कर रही हूँ और मैं यहाँ पे बना रही हूँ ज़बरदस्त सा chicken fry, और इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। यहाँ पे सारे चिकन को मैंने कट लगा दिया और बाकी को जो है वो मैंने अच्छे से जो है ना वो पंच कर लिया। अब मैंने यहाँ पे प्लेन योगर्ट लिया है, उसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके अंदर सारे इंग्रेडिएंट्स डाल के जो है मैं इसको मैरिनेट कर दूँगी। और जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। यहाँ मैंने शान का तंदूरी मसाला लिया है और ये बहुत ही अच्छा एक तो कलर देता है, दूसरा इसका टेक्सचर और जो टेस्ट है वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। तो इसके बाद जो है वो मैं सारे घर के मसाले ही यूज़ करती हूँ। यहाँ पे जी अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्चें जो हैं वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दी हैं। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से जितना आपको पसंद हो आप रख सकते हैं। मैं इसमें टू टेबल स्पून ये सारी चीज़ों का मसाला डाल दिया है। इसमें वन बिग लेमन मैंने ऐड कर दूँगी, स्क्वीज़ कर दूँगी इसके अंदर। तो बस डिनर में जब कुछ समझ नहीं आता तो मैं सिंपल राइस के साथ जो है वो chicken fry कर लेती हूँ, क्योंकि डेली क्या पकाएं क्या पकाएं ये बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है, तो मेरे से तो डेली सोचा भी नहीं जाता है। अच्छा, यहाँ पे मैंने इसके अंदर हल्दी, गरम मसाला, नमक और मिर्च डाल दी है और इसके चिकन के ऊपर मैंने सोया सॉस लगा दी है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और सारा मटेरियल जो है वो इसके ऊपर लगा के इसको अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे। और ये मैं सुबह सुबह ही कर लेती हूँ और शाम को जब मैंने फ्राई करना होता है तो आराम से निकाला और फ्राई कर लिया, तो ये खाना जो है वो बहुत इजीली बन जाता है। इस तरीके से आप सब पे अप्लाई करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको जो है ना किसी टाइट वाले पॉट में मैं ऐड करके जो है वो इसको मैरिनेट करके फ्रिज में रख दूँगी। जितना ये टाइट होता है उतना ही जो मसाला है वो अच्छे से इसके ऊपर लग जाता है। आप चाहें तो एक दो दफ़ा अंदर मिक्स करके उसको दोबारा से हिला के ऊपर नीचे कर सकते हैं ताकि मसाला जो है वो हर चिकन के ऊपर के ऊपर अच्छे से लगे। अब आपने जो है इसको किसी भी देगची में रख देना है ताकि ये अपने ही दही के पानी में जो है ना वो खुश्क हो जाए और आधा जो है वो चिकन गल जाए। उसके बाद आपने नॉन स्टिक के फ्राई पैन में हल्का सा ऑयल लेना है और उसके ऊपर ये चिकन जो है वो सारा रख के आठ से दस मिनट एक साइड से पकाना है और आठ से दस मिनट जो है वो इसकी साइड पलट के दूसरी साइड से पकाना है। चिकन आपका रेडी हो जाएगा।
यहाँ मैंने बच्चों के लिए कुछ चीज़ें मंगवाई थी। मैं आपको बता दूं कि फीडर ब्रश और फीडर की जो निप्पल्स होती हैं वो आपने एवरी मंथ लाजमी चेंज करनी है ताकि बच्चों के अंदर कोई भी जर्म्स जो है वो एंटर ना हो सके। उसका बहुत ख्याल रखना है, उसको बॉयल करके यूज़ करना है। और अगर आप प्लास्टिक का फीडर यूज़ करते हैं तो वो एक मंथ ही चलाया करें, उसके बाद आप चेंज कर लिया करें। मैं यहाँ शीशे का मैं जो फीडर यूज़ करती हूँ तो वो थ्री मंथ इजीली चल जाता है, बॉयल करें और उसके वैसे ही जर्म जो है एज इट इज़ जो है वो निकल जाते हैं और वो बिल्कुल फ्रेश हो जाता है, ठीक है। तो बस इस छोटी छोटी बातों का ख्याल रखना चाहिए। यहाँ पे छोटे छोटे से टॉयज़ भी इसके पापा ले आए थे। ये रबर टाइप के टॉयज़ हैं जो कि टीथर जैसे होता है, वैसे टीथिंग के लिए जो है ये अच्छे रहते हैं, लेकिन मैं तो संभाल संभाल के टॉयज़ थक गई हूँ। इतने ज़्यादा बच्चे इधर उधर फेंकते हैं, किस किस चीज़ को हम जो है वो साफ़ रखें। तो खैर बस जिस घर में बच्चे होते हैं वहाँ तो फिर हर वक्त दौड़ भाग लगी रहती है हमारी। तो बहरहाल आपको सफाई का ख्याल रखना ही पड़ता है और रखना भी चाहिए। और ये जो है bio 21 tablets है, मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ कि इस टाइप की दिखती हैं, छोटी छोटी सी टैबलेट्स होती हैं इसमें। तो ये आपने two tablets three time a day आपने देनी है, दो दो करके तीन दफ़ा आपने बच्चों को दिन में देनी है। ये आप उसके मुंह में रखें तो खुद ही मेल्ट हो जाएगी, इस टाइप की है। ये वाटर वगैरह देने की इसके साथ ज़रूरत नहीं है, या फिर आप चाहें तो उसके दूध में मिक्स कर दें। वैसे मैं तो डायरेक्टली ही मुंह में रख लेती हूँ तो वो ऐसे ही मेल्ट हो जाती हैं। तो ये बहुत ही अच्छी हैं, ठीक है। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।